ओम नमः शिवाय। नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल Purity of life में मैं Neelam Shukla आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अमावस्या तिथि पितरों की कृपा पाने के लिए सर्वश्रेष्ठ तिथि मानी जाती है। आज के दिन अपने पितरों के निमित्त स्नान करना पवित्र नदियों में और दान करना, गरीबों की मजदूरों की मदद करना, पितरों के निमित्त तर्पण करना बहुत ही श्रेष्ठ माना जाता है। पितरों को प्रसन्न करने के लिए आज हमें कुछ विशेष उपाय अवश्य करने चाहिए, जिससे कि पितरों की कृपा से अगर हमारे जीवन में किसी भी प्रकार की परेशानी आ रही हो, पितृदोष से हम पीड़ित हो, तो उस परेशानी से हमें मुक्ति मिले। आज हमें माँ लक्ष्मी की पूजा भी जरूर करनी चाहिए। जैसे कि अमावस्या तिथि माँ लक्ष्मी की भी तिथि मानी जाती है। जो हम दीपावली पर माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं वो अमावस्या तिथि ही होती है। तो अगर माँ लक्ष्मी की पूजा हम अमावस्या तिथि पर विशेष रूप से करें तो हमारे जीवन में कभी भी धन का अभाव नहीं होगा। और अमावस्या तिथि पर श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना करना विशेष रूप से श्रेष्ठ माना जाता है। श्री हरि विष्णु को समर्पित है ये तिथि। तो आज के दिन बहुत से लोग व्रत भी रखते हैं श्री हरि विष्णु की, माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए और अपने पितरों की कृपा पाने के लिए, पितरों को प्रसन्न करने के लिए आज व्रत रखा जाता है। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि आषाढ़ मास की अमावस्या तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है, Amavasya Kab Hai और आज हमें कौन से विशेष उपाय करने चाहिए जिससे कि श्री हरि विष्णु सहित माँ लक्ष्मी का स्थिरवास हमारे घर में हो। जीवन में जितनी भी परेशानियां हो, चाहे वो पितरों की कृपा ना मिलने की वजह से हो या फिर शनिदेव की वजह से कोई परेशानी आ रही है, ये समस्त प्रकार की परेशानियां किस प्रकार से आप दूर कर सकते हैं, ये सभी बातें आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। बात करें आषाढ़ मास की अमावस्या तिथि के बारे में, तो सबसे पहले जानते हैं कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है। दोस्तों, अमावस्या तिथि प्रारंभ हो रही है नौ जुलाई को प्रातःकाल पाँच बजकर सोलह मिनट पर और समाप्त हो रही है दस जुलाई को सुबह छह बजकर छियालीस मिनट पर। तो अमावस्या नौ जुलाई को भी है और दस जुलाई को भी है। तो शुक्रवारी अमावस्या भी है और शनिवारी अमावस्या भी मानी जाएगी, जो कि साल की दूसरी शनिश्चरी अमावस्या है। इस बार की सर्वश्रेष्ठ होती है शनिवारी अमावस्या, शनिदेव की कृपा पाने के लिए। और माँ लक्ष्मी की कृपा पाना चाहते हैं तो शुक्रवारी अमावस्या है, शाम के समय माँ लक्ष्मी की पूजा आराधना विशेष रूप से करनी चाहिए। शनिवारी अमावस्या जब भी आती है इसका महत्व बहुत अधिक होता है। स्नान दान का महत्व आज के दिन बहुत अधिक बढ़ जाता है। पितरों के निमित्त अगर आप कोई उपाय करना चाहते हैं, पितरों को प्रसन्न करने के लिए कोई उपाय करना चाहते हैं, तो आज का दिन यानी शनि अमावस्या का दिन बहुत विशेष माना जाता है। तो आज हमें किस प्रकार से कौन सा उपाय करना चाहिए जिससे कि पितरों की कृपा हमें प्राप्त हो।
और शनिदेव की भी कृपा प्राप्त हो, इसके लिए क्या करें। देखिए, शनिश्चरी अमावस्या अपने आप में बहुत ही विशेष अमावस्या होती है जो साल में बहुत कम आती है। ये साल की दूसरी शनिश्चरी अमावस्या है। तो विशेष रूप से शनिदेव की पूजा हमें पीपल के वृक्ष में करनी चाहिए। पीपल के वृक्ष की पूजा जब हम करते हैं तो शनिदेव की भी कृपा हमें प्राप्त होती है, पितरों की भी कृपा हमें प्राप्त होती है और माँ लक्ष्मी श्री हरि विष्णु सहित शनिवार के दिन पीपल वृक्ष में वास करती हैं। तो जब हम उस दिन पूजा करते हैं, श्री हरि विष्णु सहित माँ लक्ष्मी की कृपा भी हमें प्राप्त होती है। तो आज के दिन आपको पीपल की पूजा जरूर करनी है। प्रातःकाल जल्दी उठकर स्नान इत्यादि करने के बाद पीपल की पूजा आज करें। पीपल में आपको कच्चा दूध और शक्कर मिलाकर, थोड़ा सा जल मिलाकर अर्पित करना है। काले तिल जरूर डालें उसमें और इस तरह से आपको पीपल की पूजा करनी है कि श्री हरि विष्णु सहित माँ लक्ष्मी मेरे घर में स्थायी रूप से वास करें। इस तरह से प्रार्थना करते हुए आप पूजा करें। जल, कच्चा दूध और शक्कर जो आप पात्र में मिलाकर ले गए हैं, ये वहाँ वृक्ष में अर्पित करें। वृक्ष की परिक्रमा करें। आज सात परिक्रमा करना बहुत श्रेष्ठ माना जाता है, तो सात बार परिक्रमा करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप करें या ओम शम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करें। जिन लोगों को भी शनि से रिलेटेड परेशानी है, शनि से जनित जो पीड़ा आ रही है आपको, या फिर आप शनि की साढ़े साती ढैया से परेशान हैं, तो आज के दिन आपको पीपल के वृक्ष के नीचे बैठकर ओम शम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जप करना चाहिए। और अगर आप आज हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं पीपल वृक्ष के नीचे बैठकर, तो इससे आपको शनि से संबंधित जो परेशानियां आ रही हैं, चाहे साढ़े साती हो, ढैया हो, इससे आपको राहत मिलती है। आज आपको शाम के समय भी सरसों के तेल का दीपक जरूर जलाना चाहिए पीपल वृक्ष के नीचे, और सुबह भी जला सकते हैं आप। सुबह जब आप पूजा करते हो तो उस समय भी आप सरसों के तेल या तिल के तेल का दीपक प्रज्वलित करें। शाम को भी आपको सरसों के तेल का ही दीपक या तिल तेल का दीपक जलाना है। शनिदेव के मंत्र का जाप कर सकते हैं, हनुमान जी के मंत्र का जाप कर सकते हैं, या फिर ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस तरह से आपको जप करना है पीपल वृक्ष के नीचे बैठकर, जितना भी आपके पास समय हो। आज आप पीपल के नीचे अगर पांच प्रकार की मिठाई रखकर पितरों का ध्यान करें। एक पीपल के पत्ते पर ही आपको पांच प्रकार की मिठाई रखनी है। अगर मिठाई ना हो तो आप शक्कर या गुड़ भी रख सकते हैं। पितरों का ध्यान करें, पितरों को स्मरण करें, उनसे प्रार्थना करें अपने जीवन में आ रही परेशानियों को दूर करने की, तो आपके जीवन में जो भी बाधाएं हैं वो दूर होती हैं। आज हनुमान जी की विशेष रूप से पूजा करनी चाहिए। जिन लोगों को भी शनि की साढ़े साती है, तो आज अगर संभव हो तो हनुमान मंदिर जाकर चमेली के तेल और सिंदूर का चोला जरूर अर्पित करें। हनुमान जी को आज आप बूंदी के लड्डू अर्पित करें। इससे आपको रोग, ऋण और शत्रुओं से मुक्ति मिलेगी, धन प्राप्ति होगी, व्यापार में वृद्धि होगी। किसी भी प्रकार से आप परेशान हैं तो वो समस्त परेशानी दूर होती है। हनुमान जी को शनिवार के दिन अगर आप चोला अर्पित करें या मंगलवार के दिन भी करें तो होता है, लेकिन आज शनिश्चरी अमावस्या है, विशेष रूप से बहुत लाभदायी होगी अगर आप आज हनुमान जी की पूजा करते हैं। पीपल के नीचे बैठकर भी आज आप हनुमान चालीसा का पाठ करें या सुंदरकांड का पाठ करें तो बहुत अच्छा होता है। शाम के समय आपको तुलसी में दिया जरूर जलाना है। थोड़ा सा कच्चा दूध, अमावस्या तिथि है तो अगर आप सुबह अर्पित करते हैं तो बहुत श्रेष्ठ होगा। सुबह सुबह तुलसी में आप थोड़ा सा कच्चा दूध, चाहे एक या दो चम्मच हो, इतना ही कच्चा दूध जिसमें आपको जल नहीं मिलाना है, बस सिर्फ दूध अर्पित करना है। माँ माँ तुलसी से प्रार्थना करें तो श्री हरि विष्णु सहित माँ लक्ष्मी वास करते हैं अगर तुलसी की पूजा हम विधि विधान से करते हैं तो। आज शुक्रवारी अमावस्या भी है, जैसे कि नौ जुलाई को शुक्रवारी अमावस्या है, दस जुलाई को शनिवारी शनिवारी अमावस्या है। तो आज आप शुक्रवार की शाम को माँ लक्ष्मी की पूजा अपने घर के ईशान कोण में करें। इसके लिए आपको चाहिए कि आप शुद्ध घी का एक दीपक अपने घर के ईशान कोण में माँ लक्ष्मी की मूर्ति या प्रतिमा के सामने स्थापित करें। श्री हरि विष्णु सहित माँ लक्ष्मी की मूर्ति या प्रतिमा हो, उन्हीं के सामने आप दीपक जलाएं तो ज़्यादा श्रेष्ठ होगा। दोनों की विधि विधान से पूजा करें, श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की। आज संभव हो तो शुक्रवार है, अमावस्या भी है, तो शाम को खीर बनाएं, चावल की खीर बनाकर श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी को अर्पित करें। वहां बैठकर आपको माँ लक्ष्मी के मंत्र का जाप करना चाहिए। माँ लक्ष्मी के मंत्र का जाप करने से श्री हरि विष्णु सहित माँ लक्ष्मी का स्थिर वास होता है अगर हम अमावस्या तिथि पर ये करते हैं तो। शाम को जब आप दीपक जलाते हैं, दीपक में बाती कलावे की हो तो श्रेष्ठ होगा। अगर आप उसमें थोड़ा सा केसर भी डाल देते हैं तो और भी श्रेष्ठ होगा। माँ लक्ष्मी की अपार कृपा प्राप्त होती है अगर आप इस प्रकार से दीपक प्रज्वलित करके वहां बैठकर माँ लक्ष्मी के मंत्र का जप करें या आप कनक धारा स्तोत्र श्री सूक्त का पाठ करें तो बहुत श्रेष्ठ होगा। तो श्री सूक्त या कनक धारा स्तोत्र के आप कितने पाठ करें, देखिए आप तीन पाठ कर सकते हैं या फिर आप सोलह पाठ करें अगर आपके पास समय हो तो। श्री सूक्त के सोलह पाठ अगर आप करते हैं अमावस्या तिथि पर, हर अमावस्या पर कर लें, बहुत श्रेष्ठ होगा। हर अमावस्या पर अगर आप ये उपाय करेंगे तो कभी भी आपके जीवन में धन का अभाव नहीं होगा। सोलह पाठ श्री सूक्त का करके माँ लक्ष्मी की आरती करें, पूजा करें विधि विधान से, खीर का भोग लगाएं, फलों का भोग लगाएं, लाल पुष्प माँ को अर्पित करें और पीले पुष्प भगवान श्री हरि विष्णु को आज विधि विधान से पूजा करते समय अर्पित करना चाहिए। अमावस्या तिथि है, सर्वश्रेष्ठ तिथि है और बहुत ही अच्छा है कि इस बार दो दिन की अमावस्या है तो शुक्रवार को माँ लक्ष्मी की आराधना करें, शनिवार को आप भगवान शनिदेव की आराधना करें, हनुमान जी की आराधना करें और विशेष रूप से श्री हरि विष्णु की पूजा आराधना करें तो पितरों की भी कृपा प्राप्त होगी। पीपल की पूजा से आपको पितरों की कृपा भी प्राप्त होती है और शनिदेव की भी कृपा प्राप्त होती है।
दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि इस अमावस्या पर, शुक्रवारी और शनिवारी अमावस्या पर आप लाभ अवश्य उठाएंगे इन इस शुभ दिन का, और उपाय ज़रूर कीजिए। कोई भी एक उपाय आपको जो भी अनुकूल लगता है उसे करने से आपके जीवन में सुख समृद्धि और धन संपदा का वास होगा। तो वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को प्रेस कर लीजिए और इस तरह की सभी वीडियोस आपको समय पर प्राप्त होती रहें, इसके लिए चैनल से जुड़े रहिए। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।